Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं princess cut blouse की स्टिचिंग विद बेल्ट के साथ में। तो हम लोगों ने इसकी कटिंग पिछले वीडियो में देखा था, आज की इस वीडियो में उसी ब्लाउज की सिलाई देखने वाले हैं। तो देखो, यहाँ पर हमने जो अपनी पाइपिंग पट्टी लिया था उसको हमने साइड में रख दिया है और घटवा पट्टी बढ़ुआ पट्टी उसे भी साइड में रख दिया है। अब सबसे पहले ब्लाउज़ वाले पार्ट जो हमने कट किया था उनको ले लेंगे। तो यहाँ पर हमारे छः पार्ट थे, दोनों साइड के लिए हमें तीन तीन पार्ट थे। तो देख सकते हो इस तरह से, उसी तरह से जैसे हमने कट किया था वैसे ही इनको फैला के रख लेना है। तो सबसे पहले इनको हम अलग अलग करके इस तरह से रख लेते हैं। तो देख सकते हो इस तरह से ये हमने यहाँ पर रख लिया है और ये जो हमारा साइड वाला पार्ट है ये हमारा कुछ इस तरह से सेट होगा और ये हमारा कुछ इस तरह से सेट होगा। तो ये हमारे तीन तीन पार्ट है, दोनों साइड के लिए छः पार्ट है। अब हम एक एक पार्ट लेके जोड़ेंगे। तो सबसे पहले एक साइड के पार्ट अभी हम हटा देते हैं क्योंकि सारे तो एक साथ नहीं जोड़ सकते। तो चलो इनको हमने तीन को साइड में कर दिया। अब सबसे पहले इसको हम जोड़ेंगे। तो इसका बेल्ट सबसे पहले साइड में करते हैं, जो हमारा princess cut है उसे हम जोड़ेंगे। तो इसको जैसे हमने कट किया है वैसे ही हम जोड़ेंगे। एक चीज़ का ध्यान रखना, जो उल्टा साइड है उसे हमें मार्जिन की तरफ को लाना है और जो सीधा साइड है वो सीधे साइड की तरफ। तो बस अब जैसे हमारी ये गोलाई में है वैसे ही इसको गोलाई में जोड़ना भी है। तो देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको पकड़ेंगे इस तरह से। तो ये हमने पकड़ा और बिल्कुल बराबर से मिलाते हुए ऐसे हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे गोलाई पे ऐसे ही सिलाई लगा देनी है। तो चलो हम यहाँ पर सिलाई लगा के आपको दिखाते हैं। बस हाफ इंच का मार्जिन लेना है, पूरे गोलाई पे ऐसे सिलाई लगा देना है जिस तरह से हमारी सिलाई लग रही होगी। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब इसको हम पूरा ओपन करेंगे तो देख सकते हो कितनी फिनिशिंग के साथ में ये हमारी सिलाई लग चुकी है। ये देखो यहाँ पर थोड़ी सी कटोरी टाइप में उठा हुआ होगा, तो ये हमारा एक साइड का जुड़ चुका है। अब इसके बाद यहाँ पर हम अपनी बेल्ट जोड़ेंगे। तो जिस तरह से हमारी बेल्ट की गोलाई है वैसे ही बेल्ट को भी हम जोड़ देंगे। तो बस आगे की साइड थोड़ा सा हाफ इंच निकालते हुए कोना रखेंगे और बस यहाँ पर हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो चलो हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे में हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। इस तरह से ये सिलाई लगा लिया है। अब इसके बाद इसको पूरा फैलाएंगे। फैलाने के बाद अब हम यहाँ पर ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। तो चलो यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। अब जो एक्स्ट्रा का फैब्रिक है, जैसे इधर साइड हमारा कोना निकला हुआ था उसे बिल्कुल बराबर से कट कर देना है और इधर साइड का जितना ये एक्स्ट्रा का पट्टी है उसे हमें कट कर लेनी है। तो ये हमने यहाँ पर एक पार्ट कंप्लीट कर लिया है सिलाई लगा के। अब अब जैसे हमने ये वाले पार्ट तीनों कंप्लीट करा है, सेम ऐसे ही तीनों पार्ट हम ये इधर के भी कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया।
अब इसके बाद हम हुक पट्टी और आई पट्टी लगाएंगे। तो जो हमने हुक पट्टी और आई पट्टी कट किया था उनको ले लेंगे। तो इस तरह से ये पट्टी लिया। सबसे पहले हम घटवा पट्टी लगाना सीखेंगे, यानी कि हुक पट्टी। इसको हम इस तरह से रखेंगे। रखने के बाद यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है और जो एक्स्ट्रा की पट्टी थी नीचे से हमने उसे कट कर दिया है। अब जो मार्जिन है उसको हम पट्टी की साइड को करेंगे, सिलाई लगा देंगे। ऊपर से भी जो एक्स्ट्रा की पट्टी थी उसे कट कर दिया है। अब इस पट्टी को ऐसे पूरा अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे, एक बार फिर से फोल्ड करेंगे, बड़ी बखिया से साइड में सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से ये सिलाई लगा दिया। तो ये हो गई हमारी घटवा पट्टी यानी कि हुक पट्टी। अब हम आई पट्टी बनाएंगे यानी कि बढ़वा पट्टी बनाएंगे। तो इस तरह से लेना है और पट्टी को ऐसे ही रखना है। सीधे साइड में हम पट्टी को रख रहे हैं और बस एक पैर का मार्जिन लेते हुए यहाँ पर आगे से सिलाई लगा लेनी है। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है। जो एक्स्ट्रा की पट्टी थी उसे हमने कट कर दिया है। अब पट्टी को हम अपने पट्टी की साइड को जो मार्जिन है पट्टी की साइड को फोल्ड करेंगे। आगे से एक बार फिर से फैब्रिक को हाफ इंच लगभग फोल्ड करेंगे और इस पट्टी को ऐसे हाथ से प्रेस करेंगे और ऊपर की साइड से यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। तो चलो यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया है। हुक पट्टी और आई पट्टी यानी कि घटवा पट्टी बढ़वा पट्टी बन चुकी है। अब हम गले पे पाइपिंग लगाएंगे। तो जो हमने और पट्टी लेनी होती है तो और पट्टी हमने यहाँ पर कट किया है और और पट्टी ले लिया है और इसको हम इस तरह से डबल फोल्ड करके लेंगे अपनी पट्टी को और आगे से यहाँ पर हम बराबर से ऐसे कट करेंगे और कट करने के बाद अब इस पट्टी को अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद फिर से ऐसे फोल्ड करेंगे और बस अब हम इस पट्टी को ऐसे बिल्कुल आगे से रखेंगे और रखने के बाद हाँ बस यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए पूरे में सिलाई लगा लेंगे पूरी पट्टी को और पट्टी को खींचते हुए लगाएंगे, कपड़े को नहीं खींचेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। जहाँ पर भी मोटा फैब्रिक था उसे हमने कट कर दिया है। अब इसके बाद इसको हम इस तरह से अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे और बस यहाँ पर साइड साइड से सिलाई लगाएंगे। तो चलो यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया पूरे में। तो जैसे हमने ये वाली पट्टी कंप्लीट करी है अपनी पाइपिंग पट्टी, वैसे ही इस वाले ब्लाउज़ में भी पाइपिंग बना के रेडी कर लिया है। अब हम घटवा पट्टी को बढ़वा पट्टी के ऊपर उठा के इस तरह से रखेंगे, पिन से सिक्योर कर देंगे। तो ये हो गया हमारा बेल्ट ब्लाउज़, मतलब princess cut blouse के साथ में विद बेल्ट की कटिंग और स्टिचिंग हमने आपको बता दिया। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और समझ में भी आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है, समझ आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.